क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम बिहार में। मैं हूं आपके साथ ईशा भार्गव। तो शुरुआत करते हैं बिहार की बड़ी खबरों के साथ। तो वहीं बिहार में गया शहर के चर्चित समाज सेवी रवि कुमार उर्फ गुड्डू बरनवाल को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार एसोसिएशन का गया जिला अध्यक्ष बनाया गया। जिला अध्यक्ष मनोनीत किया गया, जहां शहर के बरनवाल धर्मशाला के सभागार में जिला अध्यक्ष गुड्डू बरनवाल और उनकी पूरी टीम को शपथ दिलाई गई। इस मौके पर अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुरेश सिंह तोमर सहित अन्य पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार एसोसिएशन की तरफ से हमारे नव मनोनीत जिलाध्यक्ष का शपथ ग्रहण करने के लिए हम अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार के अपने वरिष्ठ उपाध्यक्षों की टीम के साथ यहाँ जिलाध्यक्ष को भारत के संविधान की शपथ दिलाने आए हुए।
कितने लोगों को अपने सदस्यता ग्रहण कराया है सर?
लगभग 2 दर्जन लोगों की सदस्यता ग्रहण कराई गई है गया में।
इस संगठन किस आधारित कार्य करता है?
संगठन भारत के संविधान के
अध्यक्ष के
आज अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार का जिलाध्यक्ष बनने में बड़ा गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ और आने वाले समय में गया के वासियों जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँच सके मीडिया के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, आप सभी स्वतंत्र हैं।
सदस्यता ग्रहण कराए। दीपक भैया, दीपक भैया।
24 घंटा अपने मानवाधिकार के जिला अध्यक्ष रवि कुमार गुड्डू बर्नवाल से संपर्क कर सकते हैं।
सबके फॉर्म की हार्ड कॉपी हमको दीजिए, करेक्शन करके देखिए, सबके फॉर्म सबके फॉर्म हमको दीजिए।
किसी तरह की कोई भी।
वहीं मोतिहारी जिले के चिकित्सक डॉक्टर मंजर नसीम ने अपने क्लिनिक में महारक्तदान शिविर का आयोजन किया और इस रक्तदान शिविर को सफल बनाने के लिए उन्होंने जिले की एक प्रतिष्ठित संस्था से मदद भी ली। बताया जा रहा है कि इस संस्था ने इनके नेक इरादों को सफल बनाने के लिए भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की तरफ से एक चलंत रक्त संग्रह उपलब्ध करवाया है। वहीं इस संबंध में डॉक्टर मंजर नसीम ने बताया कि पीड़ित मानवता की सेवा के लिए उन्होंने ये कदम उठाया है और वह ऐसा कार्य लगातार करते चले आ रहे हैं। साहिबगंज जिले में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत 3 मई से लेकर 5 जून तक गंगा स्वच्छता, जलीय जीवों के संरक्षण और गंगा के तटीय इलाकों की साफ सफाई के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य को लेकर राष्ट्रीय स्वच्छ मिशन लाइफ कैंपेन 2023 का आयोजन किया गया, जिसके उद्देश्य को लेकर राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के संयुक्त तत्वाधान से जिले के बिजली घाट में विभिन्न कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया है।
किसान के रूप में काम करते हो या किसान को थोड़ा दूसरा मूड में भी ले गए हो, मछली पालन में काम करते हो या आप मत्स्य के साथ साथ मुर्गा पोल्ट्री फार्म कहिए या तमाम विभिन्न ढंग की, बहुत लोग केला का बागानी लगाता है, वृक्ष लगाता है, बहुत लोग हम यहाँ बैठे हैं मखाना भी उगाने वाले लोग पोखरा में आपके सामने बैठे हैं। क्रिएटिव सोच का ही नतीजा आपके मखाना हो ही नहीं सकता। पहले तो यही मानसिकता थी कि हमारे यहाँ मखाना हो ही नहीं सकता, लेकिन उस दिन जब मैं कृषि की बैठक में कृषि के प्रांगण में यहाँ एक पार्ट खुला हुआ है कृषि जहाँ अनुसंधान होता है।
वहीं साहिबगंज जिले के राधानगर पुलिस ने देर रात थाना क्षेत्र के प्राणपुर गांव में छापेमारी की। अंतरजातीय शटर गिरोह के एक सदस्य को गिरफ्तार भी किया। वहीं राधानगर थाना प्रभारी राकेश कुमार ने बताया कि आरोपी से पूछताछ की जा रही है और पुलिस पूरे नेटवर्किंग का खुलासा करने में लगी हुई है। पूछताछ के बाद उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया जाएगा। वहीं मुजफ्फरपुर में एक बार फिर एक नाइट गार्ड की हत्या का मामला सामने आया है, जहां आशंका जताई जा रही है कि गला दबाकर युवक की हत्या की गई है। वहीं घटना के बाद पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों में 3 नाइट गार्ड की हत्या हो चुकी है। वहीं सूचना के बाद मौके पर पहुंची डीएसपी टाउन राघव डायर मामले की जांच पड़ताल में जुटे हैं।
नहीं।
अच्छा, कितने दिन से आपके पास में काम कर रहा था वो?
3 महीना 10 दिन से।
3 महीने। कहाँ का रहने वाला है वो?
वो समस्तीपुर के हैं।
अच्छा, क्या नाम है?
शंकर राय।
उम्र?
उम्र 30-32 हो गए ऐसे ही।
कुछ ऐसा आपके किसी दुश्मनी की वजह,
नहीं, हम लोग तो नहीं।
किसी से झगड़ा उगड़ा हुआ था उसको?
नहीं नहीं।
क्या नाम हुआ आपका?
कमलकांत झा।
कौन हुए वहाँ का आप खटाल के मालिक हैं?
नहीं, हम संचालक हैं।
आदमी सोते थे रात्रि में। ये कैंपस तो चारों तरफ से घेराबंदी किया हुआ है, लेकिन इनके दरवाजे के ऊपर में थोड़ा सा खुला हुआ स्थान है। तो सुबह में इनका डेड बॉडी मिला है। लगता है कि गला दबा के हत्या किया गया है। नाक और मुंह से ब्लड निकला हुआ था।
सर लगातार 4 हत्या, 3 हत्या है सर नाइट गार्डों की, सर क्या आशंका जताया जा रहा है?
एक सप्ताह के अंदर। देखिए, तो जो भी घटना घटी है इसमें किसी भी मृतक का किन्हीं के साथ कोई पूर्व का दुश्मनागत या इस तरह का बात परिलक्षित नहीं हुआ है।
मुजफ्फरपुर में वैशाली जिले के पातेपुर थाना क्षेत्र के चिनकौटा चौक के पास एक गाड़ी और ट्रक की टक्कर हो गई और इस सड़क दुर्घटना में एक ही परिवार के सभी लोगों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि सभी कार से शादी समारोह से अपने घर लौट रहे थे, तभी ट्रक की जोरदार टक्कर से सभी की मौत हो गई। वहीं सभी का अंतिम संस्कार मुजफ्फरपुर जिले के कांटी के कलवारी घाट पर किया गया।
में जब हम 4:30 के करीब अपने घर पे पहुँचते ही मुझे मालूम चला कि ऐसे ऐसे हुआ। फ़ोन करके ग्रामीण से हमने पता किया तो घटना की जानकारी सही मिली। मालूम चला कि ससुराल गए हुए हैं राकेश कमलेश जी पूरे परिवार के साथ। उधर से वापसी में जो है ये घटना ऐसा हुआ। ऐसा घटना ईश्वर से हम प्रार्थना करते हैं कि मृत आत्मा को शांति दे और ऐसी घटना किसी अन्य परिवार के साथ न हो, ईश्वर से विनती है।
वहीं नालंदा में इन दिनों दीपनगर थाना क्षेत्र इलाके के कौसुक गांव के हजारों ग्रामीण जहरीले धुएं से काफी परेशान हैं। गौरतलब है कि दीपनगर स्थित कौसुक गांव के पंचाने नदी के पास नगर निगम के द्वारा प्रस्तावित पार्क के मैदान पर कूड़े कचरे का गिरा कचरा डंपिंग बना दिया गया है। इतना ही नहीं, कचरा डैम्पिंग से निकलने वाली बदबू से जहां ग्रामीण परेशान थे, वहीं इस कचरा डैम्पिंग में आग लगा देने से इसकी जहरीली धुएं से हजारों ग्रामीण काफी परेशान दिख रहे हैं।
पर पार्किंग बनावेंगे, सौंदर्यीकरण करेंगे और इसको झील बनाएंगे। तो बताइए, झील में ये कचरा होता है तो बहुत अच्छा है। नीतीश बाबू आकर के देखे अभी कि नदी में झील है कि कचरा के डैम बनेगा। ये दिक्कत हम लोग के सांस लेने में हो रहा है।
तो क्या दिक्कत हो रहा है आप लोग?
यहाँ पर हम लोग खेती करते हैं, बैठ के खाना खाते थे, वो जगह पूरा मक्खी से भिन्न भिन्न करता है। कैसे बताइए हम लोग खाना खाएंगे?
अभी स्वच्छ पानी और सांस लेना यही एक स्वतंत्र है जो कि फ्री में और फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, और इसको भी सरकार के दबाव में हम लोग सांस ले रहे हैं। कल होकर के क्या होगा इसका?
क्या हो रहा है यहाँ पर?
ये परेशान, ये कचरा डंपिंग यार्ड बना दिया, पंचाने नदी में डंपिंग यार्ड बना दिया है, कचरा फेंक रहा है और इसको जलाने से पॉल्यूशन। बगल में देखिए सनबीम स्कूल है, वहाँ सारा धुआं स्कूल में जा रहा है। वहाँ 200 बच्चे हॉस्टल में रहते हैं, वहाँ हॉस्टल में सारे बच्चों को कितना परेशानी हो रहा है।
फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए प्राइम बिहार के साथ।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in, shopping सुकून के साथ।
पहुंचेंगे हम वहां जहां हर खबर दबाई जाती है। दिखाएंगे वो जो आपकी नजरों से रहता है ओझल। पहुंचेंगे हर जिले के कोने कोने तक। जिले की हर खबर से आपको कराएंगे रूबरू। खबरों में रफ्तार, बेखौफ अंदाज, प्रदेश में बनेंगे आपकी आवाज। prime TV, सच साहस और सरोकार के साथ।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका प्राइम बिहार में। तो नालंदा जिले में देर रात मानपुर थाना क्षेत्र इलाके के गोनावा पर में शराब के नशे में धुत बड़े भाई दामोदर राउत और छोटा भाई जोगेंद्र राउत के बीच पूर्व के विवाद को लेकर मारपीट और चाकूबाजी हो गई और इस घटना में जहां जोगेंद्र राउत की मौत हो गई तो वहीं बड़े भाई दामोदर राउत चाकूबाजी में गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं। घटना के संबंध में मानपुर थाना में तैनात चौकीदार ने बताया कि दोनों के बीच पुराना विवाद था, जिसको लेकर अक्सर दोनों के बीच मारपीट और कहासुनी हुआ करती थी। फिलहाल पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है।
में मारने से उनको मृत्यु हो गया है। उसी के लिए पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल बिहार से पहुँचे हुए।
कौन मारा है उसको?
भाई भाई ने मारा है।
भाई से झगड़ा हुआ था।
हाँ, भाई से झगड़ा हुआ।
क्या विवाद था दोनों के बीच?
<coughs> झगड़ा के कारण कुछ पता नहीं है, यानी पी खा करके यानी झगड़ा किया है।
अच्छा, दोनों भाई हैं।
दोनों भाई है।
कहाँ की ये मामला है?
गौरमा पर,
कहाँ पड़ता है?
मानपुर थाना अंतर्गत।
आपका नाम?
दिनेश।
वहीं नालंदा के युवक को पत्नी ने अपने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर घर में बंधक बनाया और 3 दिनों तक बेरहमी से पीटा, जिसके बाद गंभीर रूप से जख्मी युवक को इलाज के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
और 10-12 लड़के थे, मेरा रिमांड ले रहे थे। मेरा मुंह पीछे से बांध रखा था गला, और क्या कहते हैं पीछे से हाथ बांध रखा था और मार रहे थे।
ऐसा कौन करवा रहे थे?
और मेरी सास करवा रही थी और एक मेरे बीच वाली 1.5 साल ही है, उसकी सास करवा रही थी। और रात को फ़ोन करके मेरे दीदी को जीजा को धमकी देते हैं कि तुम्हारा भाई ऐसे ऐसे कर रहा है, और कह रहे कि मार के गंगा जी में फेंक देंगे इधर, ये बोल रहे थे।
अच्छा, क्या आप क्या काम करते हैं क्या?
सर हम दिल्ली सिविल डिफेंस में हैं और काफ़ी दिन से टॉर्चर कर रहे हैं सर, बहुत दिन से।
अच्छा।
मेरे नाम से पैसे भी ले रखा है इन्होंने।
वहीं साहिबगंज जिले के बोरिया थाना क्षेत्र के चटकी पहाड़ के दुर्गम जंगल के बीचों बीच छत विछत अवस्था में आंगनबाड़ी सेविका मालती सोरेन के मानव शरीर के अंग कई टुकड़ों में मिले हैं, जिसके बाद से साहिबगंज पुलिस ने आंगनबाड़ी सेविका मालती सोरेन को मर्डर मिस्ट्री की हिस्ट्री को खोलने के लिए जांच दायरा बढ़ा दिया है। साथ ही साहिबगंज पुलिस ने फिंगरप्रिंट और एफएसएल और डॉग स्क्वाड की टीम के साथ वारदात स्थल पर पहुंचकर पूरे जंगल में सर्च ऑपरेशन भी चलाया। फिलहाल पुलिस घटना के बाद जांच का दायरा बढ़ाते हुए आंगनबाड़ी सेविका मालती सोरेन के पति को रिमांड पर लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं सहरसा जिले के सौर बाजार थाना क्षेत्र के नादो पंचायत के वार्ड नंबर 14 से सौर बाजार थाना पुलिस गुप्त सूचना के आधार पर एक महिला के अधजले शव को बरामद किया गया है। बताया जा रहा है कि मृतक महिला के पति पुलेंद्र यादव अपने परिजन के साथ मिलकर अपने मृत पत्नी बबीता देवी के शव को जलाने का प्रयास कर रहे थे। वहीं घटना को लेकर स्थानीय लोग ने कहा कि पारिवारिक विवाद में इस प्रकार की घटना हुई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
दूल्हा के फूलो अथी की नाम छै दूल्हा के? फूलो यादव छियै ना। बहिन छियै हमर छोटकी बबीता।
ससुराल एकर कोन गाँव है? तऽ यहाँ कोन गाँव एलियै अभी?
ई लदबा ससुराल भेलै ओकर, कलतबा से एलियै हमे।
लदवा। अच्छा,
मनौरी मनौरी।
यहाँ के केना पता लागल जे मारि देलकै?
फोन केलकै बेटा बाहर से, फोन केलकै मम्मी मरि गेलो, जारि देलकौ, मारि देलकौ।
के ससुराल वाले उसकी हत्या करके उसको सबको जलाने जा रहे हैं। तो पुलिस द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए डेड बॉडी को रिकवर किया और उसके बाद जो अग्रतर कार्रवाई है वो की जा रही है। हालांकि अब उसके परिजन कोई भी आवेदन देने से इनकार कर रहे हैं, लेकिन स्टिल पुलिस छानबीन कर रही है, उसके अकॉर्डिंगली आगे की कार्रवाई की जाएगी।
वहीं सहरसा जिले के सौर बाजार प्रखंड क्षेत्र के सहुरिया पश्चिम पंचायत के दान चकला गांव में मनरेगा योजना द्वारा संचालित योजना के तहत सड़क पर मिट्टी भराई का काम चल रहा है, जिसमें बाल मजदूर द्वारा काम करने की खबर सुनकर विभाग के अधिकारी योजना स्थल पर पहुंचकर जायजा ले रहे हैं।
आ एगो दूगो जानै नहि छै, मोबाइल तऽ सबके रहै छै। आ ओ बेदरा रहलै माटि माटि खेलै लए कोदारि लए कऽ।
हाँ हाँ। अच्छा।
बेदरा तऽ जानै छियै बेदरा केहन जाइत होइ छै। ओ कहबो कि जे माटि काटी ने काटी ने, वीडियो तोहर फोटो बनबै छियौ। आ हमरा कनिटा तारके छाँह दूरीमे रहै, ओतऽ बैठ कऽ खाइ रहियै, वएह सब ओकर वीडियो बना लेलक यऽ।
अच्छा अच्छा।
बेदरा छै ओकर छियै माटि काटैवला, हमरा के माटि काटै छियै।
अच्छा, कौन सा जगह है ये?
ई धान चकला छियै सर, मोहम्मद जबार।
क्या नाम है आपका? अच्छा, कितना आपको मजदूरी मिलता है?
मजदूरी हमरा के सर 228 टका मिलै छै, ओहो खाता नंबर कहै छै दै लए, तऽ खातामे से निकालऽ पड़ै छै। ओ सब गुजारा छै जायवला हमरा के सर जी।
200। अच्छा, 228 रुपया। इतना कम मजदूरी मिलता है, इसको लेकर सरकार से कुछ कहना चाहें?
खूब कहै छियै हमरा।
तो खाना लेकर क्या कहते हैं मजदूर आया था पिताजी का, वो सब खाना लेके खाने लगा मचान पर, लेकिन कुछ लेटरिन चल गया, कुछ खाने लगा।
अच्छा अच्छा।
उसी दरमियान में बच्चे लोग क्या कोदार लेके मट्टी देने लगा।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, यही बात सामने आई है।
यही बात सामने आता हूँ, चला पता चला तो हम लोग आज जांच में आए हैं, देखते हैं मजदूर यहाँ मेरा काम कर रहा है।
अच्छा।
बच्चे लोग सब वही खाना लेके आया था, वही खाना खाने के दरमियान में वो सब गार्जियन सब खाना खाने लगा, एक कोदार लेके सब खेलने लगा, मट्टी देने लगा।
हम्म हम्म। हाँ।
उसी
अच्छा, रियल में बच्चे लोग।
वहीं सुपौल जिला के प्रतापगंज थाना क्षेत्र के चिलौनी दक्षिण स्थित सीताराम महा के घर के सामने मोहम्मद आजाद पिता मोहम्मद जलाल ने जबरदस्ती अतिक्रमण कर लिया, जिस वजह से सीताराम शाह को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं इस मामले को लेकर कई बार दोनों में लड़ाई झगड़ा और मारपीट भी हो चुकी है। साथ ही न्यायालय से अतिक्रमण मुक्त करने का भी आदेश प्राप्त हो चुका है, फिर भी अंचलाधिकारी के द्वारा उक्त जमीन को खाली नहीं कराया जा रहा।
बताबू तऽ।
मामला ई छै, साफ नहि होइ छै। एलै रोडके साफ कए देलकै, चलि गेलै।
अच्छा, घर कोइ अतिक्रमणमे घर बना अहाँके घरके आगाँमे घर बनेलक यऽ?
आ घरके आगाँमे घर बना कऽ रहल छै।
कब बनेलक यऽ?
1-1.5 साल भए गेलै।
1-1.5 साल भए गेल यऽ। तऽ की चाहै छी अहाँ आरके?
खाली करनेके लिए।
खाली करैके लिए। लड़ाइ आर भी होइए?
लड़ाइ होइ छै खूब, गाली ताली बहुते पड़ै छै।
ओ मारिओ पीट भेलै कहियो?
मारि पीट नहि होइ छै, आबै छै सनिक सनिक मारै लए, काटै लए, कहै छै जा।
अहाँके पतिके अथी।
लोक अदालत से आदेश सीओ साहब को प्राप्त किए खाली करने के लिए। आज तक सीओ साहब उस पर कोई सुनवाई नहीं किए हैं। डीएम साहब के यहाँ भी गए हैं, वहाँ पिटिशनर फाइल किए हैं। डीएम साहब भी सीओ साहब को आदेश दिए थे, लेकिन आने के बाद सीओ साहब कल आए थे 2 दिन पहले और रोड साफ करके फोर्स लेके रोड साफ करके गया। मुझे उचित न्याय नहीं मिला है
अच्छा, एक चीज़ बताइए, ये जो अभी जहाँ पे आप हैं वो आपका घर है और अतिक्रमण।
जी।
वहीं अगली खबर पश्चिम चंपारण बेतिया से है, जहां मेनाटाड़ प्रखंड की प्रखंड सुनैना देवी के दो बेटे अनूप कुमार और रोहित कुमार समेत 8 लोगों की गिरफ्तारी रंगदारी और जान से मारने की धमकी देने के मामले में नरकटियागंज अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कुंदन कुमार ने मैनाटाड़ थाने में एनआरआई की पत्नी के द्वारा दर्ज कराई गई मामले में जांच सही पाई है। वहीं उन्होंने अनुसंधानकर्ता दरोगा कन्हाई पासवान को आदेश दिया है कि मामले में नामजद अनूप कुमार, रोहित कुमार समेत 8 लोगों को गिरफ्तार करें और फरार हालत में इनकी अंचल संपत्ति को कुर्क कर लिया जाए।
लिया हुआ है, इंस्पेक्टर लिया हुआ है, डीएसपी लिया है। हम तो एसपी साहब को भी कहेंगे। गुड़िया के समय से हम 2019 से हम प्रताड़ित है उनसे।
अच्छा।
और 1900 आवेदन भी दिया मैनाटांड़ थाना में, अंचल में, इंस्पेक्टर साहब को, डीएसपी साहब को, एसपी साहब को, डीएम साहब को, आईजी साहब को, डीआईजी साहब तक हमने पहुंचा है।
ज़मीन है वो अपना बाउंड्री करा रहे थे, तो हमको लगा कि ये यहाँ पर अनूप कुमार आया था, रंगदारी मांगने लगा, उनको मारने की धमकी देने लगा, ट्रैक्टर से कुचलने का भी कोशिश किया। और सब ये उनका बाउंड्री जो है ये सब उठा हुआ है ज़मीन मालिक का, जो नितेश गुप्ता है, राजेश गुप्ता है, नीलम पूनम गुप्ता है, उन्हीं का ज़मीन है।
रंगदारी और जान से मारने की धमकी के सिलसिले में है कि अनूप कुमार जो यहाँ के प्रमुख के लड़के हैं और उनका भाई रोहित कुमार और 6 लोग और हैं जो 11 तारीख को सुबह में 8 बजे आए, हम लोग पर कटुई भी तान दिए, ट्रैक्टर से कुचलने का प्रयास किए और बोले कि 50 लाख दो तभी हम बनने देंगे, नहीं तो।
वहीं बेतिया जिले में पश्चिम चंपारण मेनाटाड़ प्रखंड क्षेत्र के पुरुषोत्तमपुर थाना अंतर्गत बलिरामपुर गांव में पति ने पत्नी की गला दबाकर हत्या कर दी, जिसके बाद मृतका की मां ने पुरुषोत्तमपुर थाना में आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। बताया जा रहा है कि मृतका का मायके में पूर्वी चंपारण के रामगढ़वा में है। वहीं जब डीएसपी कुंदन कुमार ने इस संदर्भ में पूछा तो उनके द्वारा बताया गया कि प्रथम दृश्य गला दबाकर हत्या की गई है और मृतका का पति अबुलेश देवान अभी फरार है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
तो ये कैसे होगा जो जान से मार कर और आकर भी बोलेगा हमसे। तो वो कानून फिर दोबारा घर पे गया और जाकर वहाँ से फिर फोटो खींच कर लाया जो देखो ये सही में तुम्हारी जो है बहन की बेटी मर चुकी है। तो ये बोली कैसे मार दिए। वो अभी आया है हमारा बेटा भतीजा, मतलब ये सामान देकर उसको मिठाई उठाई सामान जो शादी ब्याह के हुई थी ना, तो सामान कुछ लेकर गए थे लोग, मिठाई उठाई तो ले जाकर देकर आया लोग। तो अभी आया लोग तो सही थी, और अभी वो आया तो फिर ऐसा क्यों हो गया है अचानक? तब वही बात अब हमने आया तो बच्चा लोग से पूछा है आज, तो बच्चा लोग बता रहे हैं कि बस।
हमर बहिनिया
अच्छा, केकरा से?
अब्दुल्ला से।
अब्दुल्ला के के ह?
जे मरले बा। दामाद।
अच्छा।
तो कहता जे मर गई, तो उ कहती अब मुआ देले तो ठीके कैले, अब जो घरे तब एजा से भाग आ तो ना चल ना सरिया द। तो उ कहलक जे हम कथी सरियावे जाई रे, हमनी के ऊपर वीडियो बनावे खातिर हमनी के खेलावत रे, हम ना जाम सरियावे, जो अपन कुछ कर। अब ये लोग फोन कैलक हमनी के लगे 1 बजे रात में।
कै बजे? रात में?
रात में।
अच्छा।
बिहार की खबरों में आज फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए prime TV के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं? क्या आप खोज रहे हैं विश्वसनीय ई स्टोर? तो देर किस बात की, अभी लॉग इन करें skbmarket.in। skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ऑनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है। आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाख से ज्यादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं। हमारा उद्देश्य न केवल उत्पाद बेचना है, बल्कि आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हम अपनी ई सेवा गतिविधियां यानी ऑनलाइन व्यवसाय को अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं। skbmarket.in।